हेलो गाइज, सो स्वागत है आपका C10 Educare के यूट्यूब चैनल पे। और जैसे ही हम लोग ने आपको प्रॉमिस किया था कि हम लोग आपको चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी देंगे, सो उसी के अकॉर्डिंग ये जो सीरीज़ है वो अभी हम लोग बताने वाले हैं आपको। तो यहाँ पे हम लोग स्टार्ट करेंगे फर्स्ट चैप्टर केमिस्ट्री का, that is solid state से। सो अगर सॉलिड स्टेट में आप अगर देखोगे तो फर्स्ट फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या होगा, टेट्राहेड्रल वॉइड का स्ट्रक्चर। सो टेट्राहेड्रल वॉइड का स्ट्रक्चर आप देखोगे तो टेट्राहेड्रल वॉइड का स्ट्रक्चर जो होता है वो ऐसे होता है। ये जो तुम लोग का बीच में ये वॉइड दिख रहा है तुम लोग को, it is nothing but what, it is nothing but what, tetrahedral void. क्या ये टेट्राहेड्रल वॉइड, ठीक है। तो इसका स्ट्रक्चर तुम लोग को पूछा जा सकता है बनाने के लिए। Then next है तुम लोग का calculate the number of atoms in FCC unit cell. अगर मैं एफसीसी यूनिट सेल के बारे में अगर बात करता हूँ तो एफसीसी यूनिट सेल में तुम लोग को याद कर रखना है कि टोटल एट कॉर्नर्स होते हैं और हर एक कॉर्नर पे वन बाई एट एटम होता है, ठीक है। सो ये हो गया तुम लोग का कॉर्नर का। अगर मैं फेजेस की बात करूँ तो टोटल फेजेस जो होते हैं वो छः फेजेस होते हैं और हर एक फेज में वन बाई टू एटम होता है, ठीक है। सो अगर मैं इसका टोटल निकालूंगा तो ये एट और एट कैंसिल हो गया, वन बचा, टू वन जा टू थ्री जा। सो आंसर कितना आएगा मेरा, one plus three four. So total FCC में नंबर ऑफ एटम्स कितने होते हैं, फोर होते हैं। तो ये तुम लोग को कैलकुलेट करने के लिए पूछा जा सकता है। Then calculate the packing efficiency of metal crystal that has a simple cubic structure. तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है, ठीक है। तुम लोग को सिंपल क्यूबिक का पैकिंग एफिशिएंसी जो है वो पूछा जाता है। पैकिंग एफिशिएंसी सिंपल से हम लोग निकालते हैं। अगर मैं तुम लोग को पैकिंग एफिशिएंसी का फॉर्मल फॉर्मूला बताता हूँ, सो पैकिंग एफिशिएंसी का फॉर्मूला जो होता है वो हम लोग हमेशा याद रखने का, पैकिंग एफिशिएंसी जो होता है वो हम लोग परसेंटेज में निकालते हैं, राइट। सो पैकिंग एफिशिएंसी का जो फॉर्मूला होता है वो होता है तुम लोग का volume, volume of unit cell, ठीक है, volume of unit cell, unit cell in the sense यहाँ पे तुम लोग का वॉल्यूम ऑफ आएगा, रुको रुको, वॉल्यूम ऑफ तुम लोग का यहाँ पे आएगा वॉल्यूम ऑफ एटम्स, ठीक है। वॉल्यूम ऑफ क्या आएगा यहाँ पे, वॉल्यूम ऑफ एटम्स, ठीक है, डिवाइडेड बाय आएगा तुम लोग का वॉल्यूम ऑफ यूनिट सेल। क्या आएगा यहाँ पे, volume of unit cell, okay. तो ये तुम लोग का फॉर्मूला बन जाता है किसके लिए, पैकिंग एफिशिएंसी के लिए। एंड मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड भी रहता है, वाई हंड्रेड, because ये हम लोग परसेंटेज में निकालते हैं, ठीक है। Then what are the consequences of Schottky defect. Schottky defect के बारे में भी तुम लोग को पूछा जा सकता है। तो मेरा ये तुम लोग को एक, एक ये मैं बोल सकता हूँ कि तुम लोग को एक एडवाइस रहेगा कि जो सॉलिड स्टेट में डिफेक्ट्स है ना, वो डिफेक्ट्स थोड़ा अच्छे से करके जाना, क्योंकि तुम लोग को डिफेक्ट्स के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, okay. Then obtain the relationship between density of a substance and edge length of the unit cell. ये भी तुम लोग को एक अच्छा खासा क्वेश्चन बन जाता है। डेंसिटी एक ही सिंपल सा रिलेशन है अपना वो चैप्टर में, ठीक है। क्या है formula, density is equal to, तुम लोग का फॉर्मूला है यहाँ पे, रुको मैं फॉर्मूला लिख के देता हूँ तुम लोग को। तो इसमें फॉर्मूला तुम लोग का क्या बनेगा, देखो density is equal to M Z upon A cube into N A, ठीक है। अभी इसमें से टर्म्स का मीनिंग तुम लोग को पता होना चाहिए। एम का मतलब होता है molar mass of the substance, Z का मतलब होता है नंबर ऑफ एटम्स कौन सा है। अगर एफसीसी की बात करते हो तो नंबर ऑफ एटम्स फोर हो जाते हैं, राइट। अगर मैं सिंपल क्यूबिक की बात करता हूँ तो नंबर ऑफ एटम्स वन हो जाता है, एंड अगर बीसीसी की बात करता हूँ तो नंबर ऑफ एटम्स टू हो जाते हैं। ए क्यूब का मतलब होता है, ए का मतलब होता है एज लेंथ और ए क्यूब का मतलब होता है वॉल्यूम। अगर मैं एन ए की बात करूँ तो एन ए मतलब नंबर ऑफ एटम्स होते हैं, नंबर ऑफ एटम्स मतलब इन शॉर्ट वो एवोगेड्रो नंबर होता है, and we know that Avogadro number का वैल्यू कितना है, six point zero two two into ten raise to twenty three, ठीक है। तो ये तुम लोग का एक फॉर्मूला बन जाता है डेंसिटी का और एज लेंथ का रिलेशन।
और उसके बाद अगर हम लोग देखेंगे सो नेक्स्ट क्वेश्चन तुम लोग को पूछा जा सकता है how does electrical conductivity किसका सेमीकंडक्टर का चेंज होता है with temperature and why. So ये सिंपल सा है, अगर मैं देखो सेमीकंडक्टर की बात करूँगा तो सेमीकंडक्टर में क्या होता है, देखो सिंपल सा है, अगर तुम लोग टेम्परेचर इंक्रीज करते हो तो टेम्परेचर अगर इंक्रीज कर दिए तो तुम लोग के जो इलेक्ट्रॉन्स है, फ्री इलेक्ट्रॉन्स जो है वो बढ़ जाएँगे। अगर फ्री इलेक्ट्रॉन्स बढ़ गए तो इसका मतलब क्या है कि इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो बढ़ जाएगा, एंड we know that अगर इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो बढ़ जाता है इसका मतलब क्या हो जाता है, करंट का प्रोडक्शन जो है वो इंक्रीज हो जाता है। इन शॉर्ट कंडक्टिविटी जो है वो इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। सो ये तुम लोग को पूछा जा सकता है। नेक्स्ट अगर हम लोग देखेंगे सो डिस्टिंग्विश, ये ज़्यादा ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्या है डिस्टिंग्विश तुम लोग का, क्रिस्टलाइन सॉलिड एंड अमॉर्फस सॉलिड्स के बीच में तुम लोग को डिस्टिंग्विश पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है आइसोमॉर्फिज्म क्या होता है एंड पॉलीमॉर्फिज्म क्या होता है। सो आइसोमॉर्फिज्म मतलब क्या होता है, सिंपल सा है। आइसोमॉर्फिज्म मतलब अगर तुम लोग देखोगे तो सो, यहाँ पे अगर तुम लोग देखोगे तो आइसोमॉर्फिज्म सिंपल टर्म्स में बताऊँगा। आइसोमॉर्फिज्म, आइसो का मतलब क्या होता है सेम, एंड मॉर्फिज्म का मतलब क्या होता है क्रिस्टल। सो डिफरेंट कंपाउंड्स, ध्यान से सुनना क्या बोल रहा हूँ मैं, डिफरेंट कंपाउंड्स जब सेम क्रिस्टल स्ट्रक्चर दिखाते हैं that is known as isomorphism. अगर मैं पॉलीमॉर्फिज्म की बात करता हूँ तो पॉलीमॉर्फिज्म में एग्जैक्ट उल्टा हो जाता है, मतलब यहाँ पे जो रहेगा सेम क्रिस्टल, सेम मतलब क्या रहेगा, देखो यहाँ पे सेम कंपाउंड रहेगा बट डिफरेंट क्रिस्टल स्ट्रक्चर दिखाएगा। डिफरेंस समझ लो, देखो यहाँ पे मैं लिख के दे रहा हूँ तुम लोग को, wait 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 okay. So मैं यहाँ पे तुम लोग को लिख के दे रहा हूँ आइसो, आइसो का मतलब, आइसोमॉर्फिज्म का मतलब क्या होता है, आइसोमॉर्फिज्म, ठीक है। सो आइसोमॉर्फिज्म का मतलब क्या होता है, देखो यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट, ठीक है, different compounds, different compounds shows same crystal structure, ठीक है। तो ये हो गया तुम लोग का आइसोमॉर्फिज्म। अगर मैं बात करूँ किसकी, पॉलीमॉर्फिज्म की, तो पॉलीमॉर्फिज्म क्या होता है, पॉलीमॉर्फिज्म एग्जैक्ट उल्टा होता है, मतलब क्या होता है, single single compound, single compound shows different crystal structure, ठीक है। तो ये तुम लोग का आइसोमॉर्फिज्म एंड पॉलीमॉर्फिज्म का डिफरेंस बिटवीन हो गया, ये तुम लोग को पूछा जा सकता है, ठीक है। Then next है तुम लोग का what are covalent solids, covalent network solids के बारे में अपने को पूछा जा, जा सकता है, आयोनिक क्रिस्टल के बारे में, मॉलिक्यूलर क्रिस्टल्स के बारे में एंड मेटालिक क्रिस्टल्स के बारे में। अभी जब भी मैं तुम लोग को ये क्वेश्चन बताता हूँ तो, तो तुम लोग को इसमें लिखना क्या है वो मैं बताता हूँ। कोवलेंट नेटवर्क एक्चुअल में क्या होता है, उसकी प्रॉपर्टीज तुम लोग को एनलिस्ट करनी है, उसकी कंडक्टिविटी के बारे में तुम लोग को बताना है, उसमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं कि नहीं वो बताना है, ठीक है, समझ रहे क्या बोल रहा हूँ मैं। एंड एट द एंड तुम लोग को इसमें एग्जाम्पल्स लिखने हैं, ठीक है। ओके, then next तुम लोग को पूछा जा सकता है what is crystal lattice and the basis, ठीक है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट तुम लोग का क्वेश्चन बनता है, क्रिस्टल लैटिस क्या होता है डिफाइन करना पड़ेगा तुम लोग को और उसके बेसिस बताने पड़ेंगे, ठीक है। What is the unit cell and types of unit cell, unit cell बताना पड़ेगा, यूनिट सेल को डेफिनेशन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये तुम लोग पढ़ के जाना, it is a basic unit, ठीक है। Next what is tetrahedral void and octahedral void. Tetrahedral void अगर पूछा है एंड ऑक्टाहेड्रल वॉइड अगर पूछा है तो ये तीन मार्क का क्वेश्चन बनता है, तो इसमें तुम लोग को विथ स्ट्रक्चर एक्सप्लेन करना पड़ेगा, ठीक है। Then relation बताना पड़ेगा तुम लोग को, रिलेशन बताना पड़ेगा किसके बीच में, टेट्राहेड्रल एंड ऑक्टाहेड्रल के बीच में। Then what describe packing efficiency, packing efficiency क्या होता है, मैंने ऊपर फॉर्मूला लिखा था अभी थोड़ी देर पहले, वो तुम लोग को बताना पड़ेगा। Then what is point and describe What is point and describe point defect क्या होता है वो पूछा है। एंड डिस्क्राइब क्या डिस्क्राइब करने के लिए बोल रहा है वो? सेल्फ इंटरस्टिशियल डिफेक्ट क्या होता है? उसके साथ साथ वो बोल रहा है शॉर्ट की डिफेक्ट क्या होता है, ठीक है? तो जैसे मैंने बताया ना, जो लास्ट वाला पार्ट है ना तुम लोग का डिफेक्ट्स वाला, वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके ऊपर एक ना एक क्वेश्चन श्योर शॉट आने वाला है, ठीक है? Then describe in detail extrinsic semiconductor क्या होता है एंड डोपिंग क्या होता है। तो डोपिंग अगर मैं तुम लोग को शॉर्ट में बताऊँ तो डोपिंग का मतलब होता है मिलावट, ठीक है? क्या होता है डोपिंग का मतलब? मिलावट। तो इसके ऊपर तुम लोग एक बार पढ़ लेना, ये इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर भी क्वेश्चन आता है। Then describe conductors insulators semiconductor valence valence band क्या होता है एंड बैंड गैप क्या होता है, ये डेफिनेशन के फॉर्म में तुम लोग को आ सकता है। तो ये जो हम लोग ने अभी पूरा देखा, ये क्या था? First chapter that is solid state का पूरा का पूरा क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है, वो मैंने तुम लोग को अभी दिया। अभी तुम लोग का काम क्या बनता है? तुम लोग का काम ये है, तुम लोग को ये क्वेश्चंस को पहले तो नोट डाउन करना है, उसके बाद उसके बाद तुम लोग को एक बुक बनाना है, वो बुक बनाने के बाद तुम लोग को ये क्वेश्चंस के जो आंसर है प्रॉपर समझ रहा क्या बोलो मैं? प्रॉपर आंसर जो है वो तुम लोग को वो बुक में लिखने सो that जब तुम लोग केमिस्ट्री का पेपर देने जाओगे बोर्ड का, उसके पहले दिन तुम लोग क्या करोगे, ये क्वेश्चन जो है, ये क्वेश्चन जो है क्या करके जाओगे, एक बार रीड करके जाओगे। क्यों? क्योंकि ये क्वेश्चन जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है? तो अगर ये कर लोगे तो तुम लोग इजीली पास हो जाओगे और अच्छा स्कोर आएगा तुम लोग का। क्या आएगा? अच्छा स्कोर आएगा ओके सो हम लोग अभी नेक्स्ट चैप्टर के ऊपर बढ़ते हैं that is solution chapter so जब मैं सॉल्यूशन चैप्टर की बात करता हूँ सो जब मैं सॉल्यूशन चैप्टर की बात करता हूँ चैप्टर नंबर क्या है वो टू है, ठीक है? चलो। तो chapter number two that is solution chapter and solution chapter is one of the important chapter तो इसमें अगर देखोगे तो सबसे पहला वाला जो डेफिनेशन आएगा वो रिवर्स ऑस्मोसिस के बारे में आ सकता है। रिवर्स ऑस्मोसिस मतलब क्या होता है? अगर तुम लोग ऑस्मोटिक प्रेशर से ज़्यादा प्रेशर मतलब ऑस्मोटिक प्रेशर से ज़्यादा वाला प्रेशर अगर तुम लोग लगा दोगे तो तुम लोग का जो ऑस्मोसिस प्रोसेस है वो उल्टा हो जाएगा। That is reverse हो जाएगा। That is known as reverse osmosis reverse osmosis अगर मैं तुम लोग को बोलूँ तो रिवर्स ऑस्मोसिस जब आएगा तो तुम लोग को उसका एप्लीकेशन भी लिखना है। क्या लिखना है तुम लोग को उसका एप्लीकेशन एप्लीकेशन क्या है सर इसका? सर रिवर्स ऑस्मोसिस का एप्लीकेशन है। हम लोग जो सी वाटर होता है उसमें से सॉल्ट जो होता है उसको सेपरेट करने के लिए तुम लोग रिवर्स ऑस्मोसिस का यूज़ करते हो। ठीक है? Then derive the relationship between degree of dissociation of an electrolyte and van't Hoff factor. So degree of dissociation मतलब अल्फा हो गया एंड वेंट ऑफ फैक्टर मतलब आई हो गया। तो इसके बीच में तुम लोग को रिलेशन जो है वो डिराइव करने के लिए पूछा जा सकता है और ये ये जो है ये मैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसको कंसिडर करूंगा, ठीक है। Then what is the effect of temperature on solubility of solids in water, give example. Simple है, अगर सिंपल सा लॉजिक मेरे को बताओ, अगर तुम लोग के पास क्या है temperature on solubility of solids in water, मेरे को बताओ सॉलिड सॉलिड को अगर तुम लोग को डिजोल्व करना है वाटर के अंदर तो सॉलिड शुगर सॉल्यूशन अपन कंसिडर कर लेते हैं। तो मेरे पास पानी है, मेरे पास शुगर है, sugar is a solid form. So मुझे शुगर को अगर डिजोल्व करना है, किसके अंदर डिजोल्व करना है, मुझे वाटर के अंदर डिजोल्व करना है, तो उसमें मुझे दो कंडीशंस में इसको डिवाइड करना पड़ेगा। कितने कंडीशंस में?
दो कंडीशंस में पहला जो रहेगा वो रहेगा एंडोथर्मिक वाला कंडीशन, दूसरा जो रहेगा वो रहेगा एक्सोथर्मिक वाला कंडीशन। अभी सिंपल सा लॉजिक मुझे बताओ, सिंपल सा लॉजिक देखो, ठीक है। अगर समझो कोई एक प्रोसेस जो है, कोई एक प्रोसेस जो है वो एंडोथर्मिक प्रोसेस है, कौन सा प्रोसेस है? एंडोथर्मिक, ठीक है। सो मुझे बताओ एंडोथर्मिक प्रोसेस मतलब उसको हीट की जरूरत है सो that वो सोल्यूबल हो। समझ में आ रहा है क्या बोल रहा हूँ मैं? फॉर एग्जाम्पल शुगर, तो शुगर को अगर तुम लोग देखोगे, शुगर को अगर सिर्फ सिर्फ तुम लोग वाटर में डालोगे तो वो इजीली डिसॉल्व नहीं होगा, सॉल्यूबल नहीं होगा। लेकिन अगर उसी शुगर सॉल्यूशन को तुम लोग अगर उसको गैस पे रखोगे, हीट करोगे, तो it will be easily soluble, ठीक है। Why? Because it is an endothermic process. मतलब जब तुम लोग उसको हीट प्रोवाइड कर रहे हो तभी के तभी वो क्या हो जा रहा है, सोल्यूबल हो रहा है, ठीक है। लेकिन अगर मैं दूसरा एग्जाम्पल लूँ, दूसरा एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल चॉक जो होता है तुम लोग का कैल्शियम, कैल्शियम क्विक लाइम जो होता है, उसको तुम लोग अगर वाटर में डालोगे तो ये जो प्रोसेस होता है ये एक्सोथर्मिक प्रोसेस होता है, मतलब उसको हीट की ज़रूरत नहीं है। समझ रहे क्या बोल रहा हूँ मैं? तो अगर सिंपल सा लॉजिक अगर हम लोग यूज़ करेंगे, उसको हीट की ज़रूरत है ही नहीं ना, तो अगर मैं उस कंडीशन में उसको हीट प्रोवाइड करूंगा तो वो ऑब्वियसली सोल्यूबल होगा ही नहीं। समझ रहे क्या बोल रहा हूँ मैं? उसको हीट की ज़रूरत नहीं है, हीट की ज़रूरत नहीं है, फिर भी मैं हीट दे रहा हूँ, फिर भी मैं हीट दे रहा हूँ, तो कैसे सोल्यूबल होगा, ठीक है। सो ऐसे कंडीशन में मुझे क्या करना पड़ेगा, टेम्परेचर को कम करना पड़ेगा सो that वो क्या हो जाए, सोल्यूबल हो जाए। तो ये दोनों केस तुम लोग को उसमें एक्सप्लेन करने पड़ेंगे, ठीक है। चलो, then uh, obtain the relationship between freezing point depression, that is delta T B, TF, freezing point depression, and solution containing non-volatile, uh, non-volatile non-electrolyte and its molar mass. And its molar mass मतलब तुम लोगों को M2 के बारे में निकालना है relation. Explain with diagram boiling point elevation in terms of vapour pressure lowering. तुम लोग को बॉइलिंग पॉइंट बताना है, इन टर्म्स ऑफ क्या बताना है, वेपर प्रेशर लोअरिंग, दोनों का रिलेशन बताना है। मैं तुम लोग को यहाँ पे बता देता हूँ सिंपल सा, boiling point, boiling point is inversely proportional to vapour pressure. Always remember, मैंने सॉल्यूशन चैप्टर का भी वीडियो शूट किया है, उसमें मैंने अपलोड किया है, तुम लोग को वहाँ पे ये जो कंसेप्ट है वो इजीली समझ में आ जाएगा, ऐसा मैंने एक्सप्लेन किया वहाँ पे, ठीक है। चलो then next है तुम लोग को और पूछा जाएगा what are the types of solution. Types of solution में तुम लोग टाइप्स ऑफ सॉल्यूशंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसमें मैंने तुम लोग को वो चैप्टर में मैंने एक्सप्लेन किया ऑलरेडी वीडियो में, ठीक है। तो अगर तुम लोग जाओगे, मैं भले डिस्क्रिप्शन में नीचे लिस्ट लिंक दे दूंगा ये दोनों चैप्टर के वीडियोस का, तुम लोग वहाँ पे जाके उसको देख सकते हो, तो तुम लोग को ईजिली समझ में आ जाएगा। Then next है तुम लोग को what is solubility and factors affecting solubility. So solubility क्या होता है, सोल्यूबिलिटी का डेफिनेशन तुम लोग को पता होना चाहिए, उसके साथ साथ तुम लोग को सोल्यूबिलिटी के यूनिट्स पता होनी चाहिए, एज वेल एज अगर मैं फैक्टर्स की बात करता हूँ तो फैक्टर्स में तुम लोग को सबसे पहले तो टेम्परेचर ये फैक्टर आ जाता है, उसके बाद प्रेशर ये फैक्टर आ जाता है, ठीक है। आ, तो ये सब फैक्टर्स के साथ तुम लोग को डील करना है किसमें, सोल्यूबिलिटी के केस में, ठीक है। नेक्स्ट है तुम लोग का हेनरीज लॉ। हेनरीज लॉ में क्या कर रहे हैं देख लेते हैं एक बार। देखो हेनरीज लॉ, हेनरीज लॉ में क्या है, हेनरीज लॉ में हम लोग को क्या करना है, देखो हेनरीज लॉ में हमेशा याद रखने का, हेनरीज लॉ जब भी हेनरी लॉ आएगा ना दिमाग में तो कोल्ड ड्रिंक का बॉटल दिमाग में आना चाहिए, कोल्ड ड्रिंक के बॉटल में लिक्विड आना चाहिए, मतलब कोल्ड ड्रिंक आना चाहिए, और कोल्ड ड्रिंक के अंदर गैस आना चाहिए, ऑब्वियसली गैस होता है ना कोल्ड ड्रिंक के अंदर, ठीक है। तो ये जो हेनरीज लॉ है ना उसका तुम लोग को है ना एप्लीकेशन पता होना चाहिए। हेनरी लॉ का एप्लीकेशन अगर समझ में आ गया तो तुम लोग इजीली उसको लिख पाओगे। तो हेनरीज लॉ क्या बोलता है, मैं यहाँ पे शॉर्ट में बता देता हूँ। हेनरीज लॉ ये बोलता है कि कोई भी, किसी भी गैस का सोल्यूबिलिटी है, ध्यान से सुनना क्या बोल रहा हूँ मैं, किसी भी गैस का सोल्यूबिलिटी किसके अंदर है, लिक्विड के अंदर। सो किसी भी गैस का सोल्यूबिलिटी किसी भी लिक्विड के अंदर ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है प्रेशर से। मतलब जितना प्रेशर से तुम लोग वो गैस को लिक्विड के अंदर डालोगे उतना ही ज़्यादा वो गैस जो है वो लिक्विड के अंदर सोल्यूबल होगा। ध्यान से सुनो क्या बोला, वापस से बोल रहा हूँ, जितना तुम लोग ज़्यादा प्रेशर अप्लाई करोगे किसके ऊपर, गैस के ऊपर, उतना ही ज़्यादा वो गैस जो है वो लिक्विड के अंदर सोल्यूबल होगा। ठीक है, तो ये तुम लोग का हेनरीज लॉ है। सिंपल वर्ड्स में मैंने तुम लोग को एक्सप्लेन किया। उसका एक्सेप्शन है, एक्सेप्शन तुम लोग को कार्बन डाइऑक्साइड उसका एक एक्सेप्शन है एंड अमोनिया उसका एक एक्सेप्शन है, तो वो एक्सेप्शन भी तुम लोग को पता होनी चाहिए। Then Raoult's law is also one of the important. ये दोनों लॉ जो है ये चैप्टर में है और ये दोनों के दोनों लॉ जो है वो इंपॉर्टेंट है। अगर मैं राउल्ट्स लॉ की बात करता हूँ तो राउल्ट्स लॉ क्या बोलता है, प्योर कॉम्पोनेंट का, सॉरी पार्शियल प्रेशर किसी भी कॉम्पोनेंट का किसी भी सोल्यूशन के अंदर, that is P one, it is equal to pure component का प्रेशर, उसी कंपोनेंट का प्योर प्रेशर मल्टीप्लाइड बाय उसी का मोल फ्रैक्शन। तो ये तुम लोग का सिंपल सा हो गया राउल्ट्स लॉ। ठीक है, तो ये भी तुम लोग को पूछा जा सकता है राउल्ट्स लॉ। उसके बाद आइडियल और नॉन आइडियल सॉल्यूशन क्या होता है, आइडियल एंड नॉन आइडियल, उसके बारे में भी तुम लोग को पूछा जा सकता है, तो वो भी एक बार तुम लोग पढ़ लेना। ठीक है, ओके, उसके बाद हम लोग देखेंगे, उसके बाद हम लोग देखेंगे किसके बारे में देखेंगे हम लोग, ओके, उसके बाद हम लोग देखेंगे derive the and expression of Raoult's law for the solution of non volatile, जिसमें तुम लोग क्या करते हो, पी टोटल निकालते हो। क्या निकालते हो, पी टोटल। पी टोटल किसके इक्वल में होता है, P one plus P two के इक्वल में होता है। अभी पी वन किसके इक्वल में रहेगा, P naught one into X one, P two किसके इक्वल में रहेगा, P naught two into X two. तो ये तुम लोग को आगे फर्दर ऐसा सॉल्व करना है और तुम लोग को पी टोटल का वैल्यू निकालना है। It is nothing but what, Raoult's law का एक्सप्रेशन। ओके, चलो देन नेक्स्ट है तुम लोग का what is depression and freezing point. Depression and freezing point मतलब delta T B, delta T F होता है, तो इसके बारे में तुम लोग को पता होना चाहिए। और एक बात, जब तुम लोग delta F, delta T F के बारे में लिखते हो ना, तो डेल्टा टी एफ का तुम लोग अगर फॉर्मूला देखोगे तो यहाँ पे तुम लोग मोलैलिटी से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल बताते हो और यहाँ पे के एफ ये तुम लोग कांस्टेंट बताते हो। ठीक है, तो तुम लोग को है ना ये जो के एफ है ना, के एफ उसका नाम पता होना चाहिए। के एफ का नाम क्या होता है, क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट। क्या होता है, क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट। ठीक है, तो यहाँ पे दो कांस्टेंट्स होते हैं, एक होता है इब्यूलियोस्कोपिक कांस्टेंट और एक होता है क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट। इब्यूलियोस्कोपिक कब यूज करते हैं, जब हम लोग बॉइलिंग पॉइंट वाले कांस्टेंट के साथ डील करते हैं। क्रायोस्कोपिक कब यूज करते हैं, जब हम लोग फ्रीजिंग पॉइंट वाले कांस्टेंट के साथ डील करते हैं। ठीक है, so what is reverse osmosis. Reverse osmosis उसके साथ साथ ऊपर और एक है वेंट ऑफ फैक्टर। क्या होता है, वेंट ऑफ फैक्टर का फॉर्मूला तुम लोग को पता होना चाहिए। Van't Hoff factor is represented by I, ये पता होना चाहिए। देन डिग्री ऑफ डिसोसिएशन मैंने ऊपर ही तुम लोग को बताया, उसके बारे में रिलेशन भी आता है। रिवर्स ऑस्मोसिस में मैंने तुम लोग को बताया। देन ऑस्मोसिस क्या होता है वो भी पता होना चाहिए। ऑस्मोसिस अगर मैं शॉर्ट में बताऊँ so it is the movement of solvent. Always remember osmosis is the movement of solvent. कहाँ से होगा, Higher concentration of solvent to lower concentration of solvent. ये सॉल्वेंट के बारे में बताया। अगर मैं सॉल्यूट के बारे में बताऊंगा तो सॉल्यूट के बारे में कैसा होगा? Lower concentration of solute to higher concentration of solute, ठीक है। तो डिफरेंट डिफरेंट टर्म्स है ऑस्मोसिस के। ऑस्मोटिक प्रेशर क्या होता है? ऑस्मोटिक प्रेशर को हम लोग पाई से रिप्रेजेंट करते हैं, उसका तुम लोग को फॉर्मूला डिराइव करके बताना पड़ेगा। देन आइसोटोनिक सॉल्यूशन मतलब क्या होता है? ऐसे सॉल्यूशन जिसके ऑस्मोटिक प्रेशर क्या रहेंगे? Same. And we know that osmotic pressure is directly proportional to concentration. So in short अगर ऑस्मोटिक प्रेशर सेम है तो कॉन्सेंट्रेशन भी क्या होना चाहिए? सेम होना चाहिए। हाइपरटोनिक सॉल्यूशन मतलब क्या होगा? एक ऐसा सॉल्यूशन जिसका ऑस्मोटिक प्रेशर क्या है? ज़्यादा है। इन शॉर्ट उसका कॉन्सेंट्रेशन क्या है? ज़्यादा है। देन हाइपोटोनिक, ऑस्मोटिक प्रेशर कम एंड कॉन्सेंट्रेशन भी कम। देन नेक्स्ट है तुम लोग का boiling point elevation. Boiling point elevation मतलब डेल्टा टीबी। डेल्टा टीबी में तुम लोग को केबी बताना है। केबी मैंने बताया क्या होता है, इब्यूलियोस्कोपिक, इब्यूलियोस्कोपिक कांस्टेंट होता है, ठीक है। तो ये तुम लोग को बताना पड़ेगा। देन फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन क्या होता है, ठीक है, फ्रीजिंग, ठीक है, फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन क्या होता है उसके बारे में तुम लोग को बताना पड़ेगा। तो बच्चों आज के ये वीडियो में हम लोग ने दो चैप्टर कवर किए, that is solid state and solution. So मैं, अ, ये तुम लोग से, अ, रिक्वेस्ट करूंगा कि तुम लोग क्या करो, ये चैप-, ये जो तुम लोग को मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिए हैं इसका तुम लोग एसेस निकालो, स्क्रीनशॉट निकालो, और स्क्रीनशॉट निकालने के बाद तुम लोग ये जो क्वेश्चंस है इनको एक बार है ना प्रैक्टिस करो। ऐसे ही मैं हर एक चैप्टर के, हर एक केमिस्ट्री के, हर एक चैप्टर के मैं तुम लोग को इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दूंगा। बट, अ, क्या होता है ना, अगर मैं सिर्फ इनपुट दूं और तुम लोग से आउटपुट ना आए तो फिर वो चीज़ का मतलब नहीं रहता और वो चीज़ जो होती है वो फिर वे-, वेस्ट हो जाती है, ठीक है। सो मैं ये, अ, होप, अ, करता हूँ कि तुम लोग जो है ये क्वेश्चंस को अच्छे से प्रैक्टिस करो, ठीक है, और, अ, C10 Educare के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करो, सो दैट तुम लोग को जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँगा तुम लोग को नोटिफिकेशन आ जाएगा and you can, uh, easily watch और, अ, जो वीडियो आने वाला है अपलोड करेंगे वो वाला, ठीक है। सो इससे तुम लोग को बहुत ज़्यादा ही हेल्प होगी। तो थैंक यू, ठीक है।